Hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में JR Tutorials में। ओके, तो जैसा कि आपको पता है we have started the topic. हम लोग ने फ्लूइड मैकेनिक्स स्टार्ट किया था। फ्लूइड जो स्टैटिक वाला पार्ट था वो हम लोग ने लास्ट लेक्चर में ही खत्म कर दिया था, which is nothing but a lecture number 6। आज हम लोग नेक्स्ट लेक्चर देखने वाले हैं, which is nothing but a lecture number 7। Okay, तो सबसे पहले ये बता दो कि तुम लोग ने वो पार्ट खत्म किया कि नहीं। अगर तुम लोग स्टैटिक का पार्ट खत्म कर दोगे तो ही मोशन का पार्ट समझ में आने वाला, याद रखना। अब आज हम लोग स्टार्ट करने वाले वही चैप्टर है, बट आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं मोशन का पार्ट। मतलब जब फ्लूइड मूव करता है तो मूव करते टाइम वो कैसा बिहेवियर शो करता है, कौन-कौन सी प्रॉपर्टी शो करता है, वो सारा चीज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले क्या करो, सब लोग अपना बुक ले लो, पेन ले लो और बैठ जाओ पढ़ने के लिए। वन शॉट वीडियो देखना क्योंकि आज बहुत मजेदार वीडियो होने वाला है। चलो, तो आज हम लोग देखने वाले हैं fluid in motion. Okay, अब फ्लूइड इन मोशन अगर हम लोग पढ़ेंगे ना तो वहां पे दो चीजें हमको बहुत ज्यादा सुनने मिलेगी। पहला चीज nothing but a steady flow, पहला चीज nothing but a steady flow and the next is unsteady flow. Okay, तो what is the steady flow and what is unsteady flow, तो ध्यान से समझने की कोशिश करो। देखो स्टेडी फ्लो क्या होता है, जब कभी भी कोई भी फ्लूइड फ्लो हो रहा है, हम लोग फ्लूइड कौन सी बात कर रहे हैं, हम लोग इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड की बात कर रहे हैं। तो अगर कोई भी फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसके अंदर की जो प्रॉपर्टीज है, लाइक मान लो वेलोसिटी हो गया, मान लो प्रेशर हो गया, मान लो डेंसिटी हो गया, ये सब चेंज नहीं हो रही है, ये सब चेंज नहीं हो रही है, तब हम उस फ्लो को क्या बोलते हैं, fluid flow, steady flow. Unsteady flow क्या होता है कि भाई जब फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो मान लो किसी जगह उसकी वेलोसिटी कुछ और है, किसी जगह उसकी वेलोसिटी कुछ और है, मतलब the velocity is changing, the velocity is changing with respect to the time, time के साथ उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, that is called unsteady flow. Pressure change हो रहा है, that is called unsteady flow. Clear बात समझ में आ रही है एवरीवन? ओके, सो हम लोग यहाँ पे कंसीडर करें, देखो मोस्ट ऑफ the time हम लोग कंसीडर करने वाले हैं स्टेडी फ्लो, इसलिए मैंने बता दिया। Okay, most of the time हम लोग ऐसा एज्यूम करने वाले हैं कि the flow is steady. चलो अब यहाँ पे कहानी समझने से पहले, यहाँ पे कहानी समझने से पहले हम लोग दो स्ट्रीमलाइन के, दो फ्लो के बारे में पढ़ेंगे। अब उसी दो फ्लो को अलग से एक बहुत बेहतरीन नाम है, that is streamline flow and turbulent flow. तो क्या होता है स्ट्रीमलाइन फ्लो, क्या होता है टर्बुलेंट फ्लो? देखो जब कभी भी दो, जब लिक्विड फ्लो हो रहा है, मान लो कोई भी, आ, आ, कैसे एग्जांपल बताऊं, मान लो वाटर, ओके कंसिडर करो वाटर, पानी फ्लो हो रहा है। अब पानी को अलग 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 लेयर में बांट दो, मतलब पतला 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 बहुत सारे लेयर है, पतला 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 बहुत सारे लेयर है। अब जब वो लेयर, जब वो लेयर बहुत बेहतरीन तरीके से फ्लो होंगे तो उसको हम लोग बोलेंगे स्ट्रीमलाइन फ्लो। मतलब वो दोनों लेयर के बीच में इंटरैक्शन नहीं होगा, कहीं पे भी इंटरसेक्शन नहीं होगा, वो एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। टर्बुलेंट फ्लो का मतलब क्या होता है? टर्बुलेंट फ्लो का मतलब होता है कि भाई जो एक स्ट्रीमलाइन है और जो दूसरा स्ट्रीमलाइन है वो दोनों को क्या करेंगे, इंटरसेक्ट करेंगे, दोनों एक दूसरे में मिक्स हो जाएंगे। ओके, मतलब अगर हम लोग देखने जाए तो वहां पे एक पॉइंट पे मेरे को एक से ज्यादा डायरेक्शन मिलेगा। मान लो This is nothing but a turbulent flow, this is nothing but a turbulent flow. ये, ये पानी का टर्बुलेंट फ्लो है। और स्टेडी, स्ट्रीमलाइन फ्लो में हम लोग ऐसे देखेंगे, ऐसे, this is nothing but a streamline, this is nothing but a turbulent. Okay, यहां पे अगर मैं देखने जाऊं तो यहां पे मेरे को अलग-अलग डायरेक्शन मिलेगा, इसमें सबका डायरेक्शन सेम होगा, इसमें सबका डायरेक्शन सेम होगा, सारे के सारे जो पार्टिकल्स होंगे वो सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे, सारे के सारे जो पार्टिकल होंगे वो क्या करेंगे, सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे। बात समझ में आ रही है एवरीवन? यहां पे अगर हम लोग वेलोसिटीज देखेंगे तो सेम वेलोसिटीज रहेगा, यहां पे अगर हम लोग वेलोसिटीज देखेंगे तो अलग-अलग वेलोसिटीज रहेगा। ओके, तो स्ट्रीमलाइन क्या है, स्ट्रीमलाइन कैसे डिफाइन होगा कि ये स्ट्रीमलाइन है, कैसे डिफाइन होगा कि ये टर्बुलेंट है, तो उसके लिए हमारे पास एक फैक्टर है which is known as critical velocity. उसके लिए एक फैक्टर है हमारे पास that is called as critical velocity. क्या होता है क्रिटिकल वेलोसिटी, यहां पे समझने की कोशिश करो। क्रिटिकल वेलोसिटी क्या होता है, देखो एक, एक मिनिमम वेलोसिटी है, इसको एक थ्रेशोल्ड वेलोसिटी समझ लो। ओके, तुम लोग ने देखा रहेगा, नोटिस किया रहेगा, जब तुम लोग प्यार से टैप को ओपन करते हो, नल को जब प्यार से ओपन करते हो, जो पानी गिरता है वो कितना स्मूथ गिरता है, बट उसी टैप को और फास्ट ओपन कर दो तो जो पानी गिरता है वो कैसे मिक्स होके गिरता है, यस और नो? ओके, कैसे एक दूसरे से इंटरसेक्ट होके गिरता है। तो एक्चुअल में क्या हो रहा है, जब हम लोग पानी स्लो ओपन कर रहे हैं ना, तो वो अपने क्रिटिकल वेलोसिटी से कम है। बात समझ में आ रही है कि नहीं? और अगर जब हम लोग बहुत स्पीड ओपन कर दे रहे हैं तो अपने क्रिटिकल वेलोसिटी से ज्यादा है। मतलब क्रिटिकल वेलोसिटी क्या है, एक ऐसी velocity, critical velocity is nothing but a velocity beyond which a streamline flow becomes a turbulent flow. भाई जो स्ट्रीमलाइन फ्लो है वो टर्बुलेंट फ्लो में कन्वर्ट हो जाती है। अगर क्रिटिकल वेलोसिटी से ज्यादा वेलोसिटी रहा तो स्ट्रीमलाइन किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, टर्बुलेंट में फ्लो हो जाएगी। ओके, इसको कैसे मेजर करते हैं, we have the formula, and what is the formula, that is VC is equals to RN eta by rho D. ये एक ऑब्जर्व्ड फॉर्मूला है, एक्सपेरिमेंटल फॉर्मूला है, कहीं से डिराइव नहीं हुआ है। ओके, देखो वीसी क्या है, VC is nothing but a critical velocity. What is RN? RN is the main factor which is called as Reynolds number. Reynolds number क्या होता है देखने वाले हैं। What is eta? Eta is nothing but a coefficient of viscosity. Okay, viscosity की कहानी थोड़ी देर, पांच दो मिनट रुक जाओ, विस्कोसिटी की कहानी हम लोग देखने वाले हैं। Okay, next is rho, nothing but a density of a fluid, and what is D? The diameter of the pipe through which the, uh, liquid और through which the fluid is flowing. उस भाई किसी पाइप में से वो फ्लो होगा ना, तो जिस पाइप में से वो फ्लो होगा that is nothing but a diameter, उस पाइप का diameter. This is nothing but a क्या है ये, क्रिटिकल वेलोसिटी। अब यहीं से डिफाइन होगा मेरा रेनॉल्ड्स नंबर, यहीं से डिफाइन होगा रेनॉल्ड्स नंबर। कैसे डिफाइन होगा, तो सारे फैक्टर को उस तरफ लेके जाओ, तो रेनॉल्ड्स नंबर क्या हो जाएगा, VC rho D divide by eta. और ये एक नंबर है, it is just a pure number, it is pure number, ये एक नंबर है मात्र और कुछ नहीं। अब ये नंबर कहां पे काम आता है, ये नंबर काम आता है मेरे को क्रिटिकल वेलोसिटी को डिफाइन करने के लिए। और यहां से पता चलता है कि भाई फ्लो टर्बुलेंट होने वाला है कि स्ट्रीमलाइन होने वाला है। ओके, अब कभी कभी है ना, मैं स्ट्रीमलाइन के जगह हम लोग लैमिनार वर्ड यूज करेंगे, तो लैमिनार और स्ट्रीमलाइन लगभग सेम वर्ड है, तो याद रखना। ओके, लैमिनार फ्लो भी बोला जाता है उसको और स्ट्रीमलाइन फ्लो भी बोला जाता है उसको। ओके, तो यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या होगा, देखो जरा। तो what is R N? R N एक नंबर है, एक प्योर नंबर है जो डिफाइन करता है कि मेरा फ्लो कैसे होने वाला है, मेरा फ्लो स्ट्रीमलाइन होने वाला है कि मेरा फ्लो टर्बुलेंट होने वाला है। ये कैसे पता चलता है? ये हमको पता चलता है कुछ वैल्यू से। मान लो कि अगर मेरा रेनॉल्ड्स नंबर लेस देन 100 है, लेस देन 1000 है, रेनॉल्ड्स नंबर क्या है, लेस देन 1000 है, तो फ्लो क्या होगा, स्ट्रीमलाइन फ्लो होगा। क्या होगा, स्ट्रीमलाइन फ्लो होगा। अगर मान लो कि मेरा रेनॉल्ड्स नंबर 1000 और 2000 के बीच में है, अगर रेनॉल्ड्स नंबर 1000 और 2000 के बीच में है तो फ्लो क्या होगा, अनस्टेडी फ्लो। तब फ्लो क्या होगा, अनस्टेडी फ्लो, मतलब वो कन्वर्ट हो रहा है, टर्बुलेंट में कन्वर्ट हो रहा है। और अगर रेनॉल्ड्स नंबर 2000 से ज्यादा आया, अगर रेनॉल्ड्स नंबर 2000 से ज्यादा आया तो ऑब्वियसली वो क्या बनेगा, वो बनेगा टर्बुलेंट फ्लो। क्या बनेगा, टर्बुलेंट फ्लो। बात समझ में आ गई सबको, एवरीवन पक्का समझ में आ गया? बहुत बढ़िया, ओके। सो कैसे याद रखना है इसको, याद रखना है कि अगर रेनॉल्ड्स नंबर 1000 से कम रहेगा तो फ्लो कौन सा, स्ट्रीमलाइन फ्लो। अगर मेरा रेनॉल्ड्स नंबर 1000 और 2000 के बीच में रहेगा तो उसको हम लोग बोलेंगे अनस्टेडी फ्लो। अनस्टेडी फ्लो का मतलब क्या होगा, मेरा जो स्ट्रीमलाइन फ्लो है वो स्टार्ट हुआ है कन्वर्ट होना, टर्बुलेंट में वो स्टार्ट हुआ है, कंप्लीटली टर्बुलेंट में कन्वर्ट नहीं हुआ है। बट अगर हम लोग बात करेंगे अगर वही रेनॉल्ड्स नंबर ग्रेटर देन 2000 हो जाए तो ग्रेटर देन 2000 में वो क्या कन्वर्ट हो जाएगा, वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा टर्बुलेंट में। किसमें, टर्बुलेंट में। बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का क्लियर हुआ क्या होता है क्रिटिकल वेलोसिटी, क्या होता है रेनॉल्ड्स नंबर, क्या होता है टर्बुलेंट फ्लो, क्या होता है स्ट्रीमलाइन फ्लो। बहुत बढ़िया, देखो ये फैक्टर समझोगे तो ही आगे की कहानी समझ में आएगी। अब हम लोग देखते हैं व्हाट इज विस्कोसिटी, क्या होता है विस्कोसिटी। विस्कोसिटी देखने से पहले विस्कोसिटी के ऊपर एक फैक्टर है वो देखो। तो सबसे पहले विस्कोसिटी से देखने से पहले हम लोग देखेंगे वेलोसिटी ग्रेडियंट, क्या होता है वेलोसिटी ग्रेडियंट। ओके, लाइक मैंने तुमको बताया कि जस्ट इमेजिन एक लेयर है, उस लेयर को मान लो बहुत नंबर ऑफ लेयर्स में इमेजिन कर लो। मान लो यहां से पानी फ्लो हो रहा है, ये पानी है, ये वाटर है मान लो। अब वाटर फ्लो हो रहा है, इस वाटर को अलग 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 लेयर में क्या करो, डिस्ट्रीब्यूट कर दो, अलग अलग लेयर में इसको डिफरेंशिएट कर दो। बहुत अलग अलग लेयर दिख रहे हैं यहाँ पे, यस और नो। अब ध्यान से समझने की कोशिश करो, देखो क्या होगा। सबसे पहला लेयर होगा इस सॉलिड सरफेस के ऊपर, ये एक सरफेस है, ये कुछ नहीं, एक सरफेस है, ओके, ये एक सरफेस है। अब इस सरफेस के ऊपर एक सबसे पहला लेयर होगा, सबसे पहला लेयर होगा जिसको हम लोग बोलेंगे स्टेशनरी लेयर। क्या बोलेंगे, स्टेशनरी लेयर। मतलब ये लेयर रुका हुआ है, ये लेयर रुका हुआ है, ये मूव नहीं कर रहा है। एरो नहीं बनाता हूं इसमें, नहीं तो ऐसा लगेगा मूव कर रहा है। ये रुका हुआ लेयर है, ओके, ये स्टेशनरी लेयर है। एरो नहीं बनाया क्यों? क्योंकि वो रुका हुआ लेयर है। अब जो ऊपर वाला लेयर है वो थोड़ा फ्लो हो रहा होगा, बट ये जो लेयर है ये ऊपर वाले लेयर को क्या करेगा, रोकने की कोशिश करेगा without, uh, with some drag force, with some drag force, and that drag force is called as viscosity. That drag force एक तरह का मान लो ये एक लिक्विड फ्रिक्शन है, ओके, ये एक लिक्विड फ्रिक्शन है, मतलब एक लिक्विड दूसरे लिक्विड, uh, लेयर को रोकने की कोशिश कर रहा है। द रिलेटिव मोशन जो हो रहा है ना, लेयर्स के बीच में जो रिलेटिव मोशन हो रहा है, उस रिलेटिव मोशन को ये क्या कर रहा है, अपोज करने की कोशिश कर रहा है। मतलब ये एक तरह का ड्रैग फोर्स है। क्या है ये, एक तरह का ड्रैग फोर्स है। भाई ये वाला लेयर क्या करेगा, उसके ऊपर वाले लेयर को रोकने की कोशिश करेगा, बट ये ऑलरेडी मोशन में है तो उसके ऊपर वाला थोड़ा और मोशन में हो जाएगा, उसके ऊपर थोड़ा और मोशन में हो जाएगा। ऐसे ऐसे करते करते जैसे जैसे हम लोग, जैसे जैसे हम लोग मेरे स्टेशनरी लेयर से ऊपर की तरफ बढ़ेंगे, वैसे वैसे वेलोसिटी बढ़ना चालू होगी। वैसे वैसे क्या होगा, वेलोसिटी बढ़ना चालू होगा। और ये याद रखना कि जैसे जैसे हम लोग स्टेशनरी लेयर से ऊपर जाएँगे, हम लोग की वेलोसिटी, जो, जो हम लोग का फ्लो है, वो फ्लो जो स्ट्रीमलाइन है, जो पार्टिकल है, उस पार्टिकल का वेलोसिटी बढ़ना चालू होगा, उस फ्लूइड का वेलोसिटी बढ़ना चालू होगा। And that is nothing but a velocity gradient, that is nothing but a velocity gradient. The rate of change of, the rate of change of velocity with respect to the distance, the rate of change of velocity with respect to the distance. मतलब जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगा, ओके, जैसे जैसे वेलोसिटी चेंज होगा वैसे वैसे डिस्टेंस चेंज होगा, या फिर जैसे जैसे डिस्टेंस चेंज होगा वैसे वैसे वेलोसिटी चेंज होगी। मतलब जैसे जैसे तुम लोग मान लो ये एक्स डिस्टेंस है, तो एक्स डिस्टेंस पे मेरा वेलोसिटी कितना है, v। मान लो अगर डिस्टेंस हो जाएगा x प्लस dx, तो वहाँ पे वेलोसिटी क्या हो जाएगा, v प्लस dv। अगर मान लो इससे नीचे वाले डिस्टेंस पे आ जाएँगे तो वेलोसिटी कम हो जाएगा। मतलब वेलोसिटी का चेंज होना उसके डिस्टेंस के हिसाब से, और डिस्टेंस कहाँ से मेजर कर रहे हैं हम लोग, डिस्टेंस मेजर कर रहे हैं from stationary layer, that is called velocity gradient, that is called velocity gradient. अगर इसका यूनिट देखने जाओ तो यूनिट क्या होता है, what is the velocity, velocity is metre per second, and what is distance, distance is metre. तो मीटर से मीटर गया, क्या मिलेगा, पर सेकेंड। तो इसका यूनिट क्या होता है, इसका यूनिट होता है पर सेकेंड। बात समझ में आ गई वेलोसिटी ग्रेडियंट। देखो वेलोसिटी ग्रेडियंट समझोगे तो ही विस्कोसिटी अच्छे से समझ में आएगा, वेलोसिटी ग्रेडियंट नहीं समझोगे तो विस्कोसिटी समझने में बहुत प्रॉब्लम होगा। तो वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या है, जैसे जैसे मैं स्टेशनरी लेयर से ऊपर की तरफ जाता जाऊँगा तो स्टेशनरी लेयर से ऊपर की तरफ जाते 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 the velocity will change with respect to that layer, with respect to that layer. Very good, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे डिफाइन करेंगे कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी। अब समझ में आएगा what is viscosity, what is coefficient of viscosity. भाई विस्कोसिटी जैसे हम लोग ने पढ़ा था फ्रिक्शन, 11 में पढ़ा था ना फ्रिक्शन, और फ्रिक्शन को भाई फ्रिक्शन को मेजर करना है ना, मेजर करेंगे किससे, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन से। वैसी विस्कोसिटी है, विस्कोसिटी को मेजर करेंगे किससे? कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी से। ओके, सो क्या होता है कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी? तो न्यूटन भाई साहब आए, आपको पता है सर आइजैक न्यूटन, उन्होंने एक लॉ दिया, एक लॉ दिया और मान लो कि एक कंसेप्ट दिया। उन्होंने क्या बोला कि जो विस्कस फोर्स है, ओके, जो विस्कस फोर्स है, मान लो कि एक पानी है, पानी को मैंने किसी लेयर पे फेंक दिया, ओके, अब किसी लेयर पे अगर पानी को फेंक दोगे, मान लो ये कोई लेयर है, ये कोई लेयर है, इसके अंदर मैंने पानी फेंक दिया ऐसा, तो इसके ऊपर जब विस्कस फोर्स एक्ट हो रहा होगा, अपोजिट डायरेक्शन में विस्कस फोर्स एक्ट हो रहा होगा, यस नो, तो that viscous force will directly proportional to the area of that layer. मतलब ये लेयर का कितना एरिया है, okay, area of the layer, मतलब वो जो विस्कस फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा किससे? एरिया ऑफ लेयर से, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा किससे? वेलोसिटी ग्रेडियंट से। इसलिए बोल रहा था वेलोसिटी ग्रेडियंट, अच्छे से समझ लो। ओके भाई, मेरा जो विस्कस फोर्स है वो दो चीजों पे डिपेंड रहेगा, किस पे किस पे? सबसे पहला the area of that, area of that क्या? Area of that layer, and second चीज is the velocity gradient. Yes और नो? अब इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए, इस प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल को हटाने के लिए यहां पे एक कांस्टेंट डाला जाता है, and that constant is nothing but a coefficient of viscosity, and that constant is nothing but a coefficient of viscosity. तो कैसे डिफाइन करेंगे कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी को? सब उधर लेके चले जाओ, देखो क्या आएगा, force per unit area per unit velocity gradient. What is coefficient of viscosity? It is defined as the viscous force per unit area per unit velocity gradient. मतलब मेरा जो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ये एक फ्लूइड की प्रॉपर्टी है। ओके, फ्लूइड की प्रॉपर्टी है। जैसे हम लोग ने देखा रहेगा कि जो पानी है और जो ग्रेप जूस है, तो ग्रेप जूस का जो विस्कोसिटी होगा वो ज्यादा होगा, इसलिए वो स्लो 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 ट्रैवल करेगा। बट जो पानी होगा उसकी विस्कोसिटी कम होगी तो वो फटाक से ट्रैवल कर देगा। यस और नो? हाँ है ना? बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही एवरीवन? पक्का? अब कोई भी यहां पे हम लोग अज्यूम करते हैं कि भाई विस्कोसिटी ऐसा कोई फ्लूइड होगा जो विस्कोसिटी नहीं शो करता रहेगा, बट सारे के सारे फ्लूइड, सारे के सारे फ्लूइड विस्कस फ्लूइड है। नॉन विस्कस फ्लूइड अगर तुम लोगों को देखना है तो तुमको टेम्परेचर बहुत माइनस करना पड़ेगा, मतलब माइनस ढाई सौ, माइनस जब ढाई सौ करोगे, माइनस दो सौ साठ, तब जाके तुमको हीलियम मिलेगा, लिक्विड हीलियम, और वो लिक्विड हीलियम तुमको बिहेव करेगा as a non viscous fluid. Okay, so वहां तक तुमको नॉन विस्कस फ्लूइड मिलेगा। बाकी जो भी हमारे पास फ्लूइड है, हमारे पास पानी है, हमारे पास ऑयल है, ओके, हमारे पास ग्रेप जूस है, हमारे पास एप्पल जूस है, ये सारे के सारे जो भी है, ये सारे के सारे विस्कस फ्लूइड है। नॉन विस्कस फ्लूइड के लिए तुमको टेम्परेचर बहुत कम करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई क्या होता है विस्कोसिटी, समझ में आ गया? ओके, कैसे मेजर करते हैं? तो न्यूटन भाई साहब ने एक फॉर्मूला दिया है हमको, न्यूटन सर ने एक फॉर्मूला दिया है। क्या फॉर्मूला दिया है? The viscous force is equals to the coefficient of viscosity into area of the layer into the velocity gradient. Okay, this is nothing but a formula, बहुत काम आने वाला फॉर्मूला है। ये एक जनरल फॉर्मूला है, मतलब जहां पे हम लोग विस्कस फोर्स की बात करेंगे वहां पे हम लोग ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। एक और फॉर्मूला है, इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं Stokes law. Okay, Stokes law की कहानी कहां पे आती है मालूम है? वो सिर्फ स्फेरिकल बॉडी के लिए आती है। ये जनरली जनरली जहां पे तुम लोग चाहिए वहां पे डिफाइन कर सकते हो। ओके चलो, तो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का अगर हम लोग यूनिट देखें तो कोई बता सकता है एनीवन यूनिट क्या होगा? ओके पॉज करो वीडियो, ओके दो सेकंड के लिए वीडियो पॉज करो, यूनिट इसका आंसर करो, उसके बाद आगे बढ़ो। मैं तो बता ही दूंगा ऑब्वियसली, बट तुम लोग बता सकते हो क्या? देखो जरा ध्यान से, ओके सिंपल स्टेप से, और कुछ नहीं करना। जरा वीडियो देखो, जरा पॉज करो वीडियो को, क्या मिलेगा देखो, ऊपर क्या हो गया न्यूटन, नीचे क्या हो गया मीटर स्क्वायर, और मैंने बताया था वेलोसिटी ग्रेडियंट का क्या होता है, वेलोसिटी ग्रेडियंट का होता है पर सेकंड। तो अब ये पर सेकंड ऊपर चला जाएगा, क्या मिलेगा newton second per metre square. This is nothing but SI unit, newton second per metre square. ये एक एसआई यूनिट है किसका, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का। इसका सीजीएस यूनिट भी है, सीजीएस यूनिट क्या हो जाएगा dyne second per centimetre square. और इसको ही कंबाइन करके ना, कभी तुम लोग ने कोई नया वर्ड दिखा रहेगा पॉइज, इसको ही कंबाइन करके हम लोग बोलते हैं पॉइज। इसको कंबाइन करके क्या बोलते हैं हम लोग, पॉइज बोलते हैं। बात समझ में आई एवरीवन, पक्का? Okay, this is nothing but a unit. हम लोग ज्यादा करके यूनिट यूज करेंगे newton second per metre square, but poise पता होना चाहिए हमको। तो this is nothing but a poise, the CGS unit of the coefficient of viscosity. Clear, बात समझ में आई? ओके, जैसे मैंने बताया था, नेक्स्ट अगला टॉपिक हमारा क्या है, स्टोक्स लॉ। ओके, अब स्टोक्स लॉ क्या है, ये स्पेशली स्फेरिकल बॉडी के लिए है। मान लो कि मैंने एक बॉल को एक लिक्विड में ड्रॉप कर लिया, या फिर मान लो कि एयर में एक लिक्विड ड्रॉप गिर रहा है। ओके, जब कभी भी एक स्फेरिकल बॉडी अगर कहीं किसी फ्लूइड, किसी विस्कस फ्लूइड में ड्रॉप होगी, तो ना ही हम लोग, ना हम लोग मतलब न्यूटन्स लॉ हम लोग यूज ना करके हम लोग क्या यूज करेंगे, स्टोक्स लॉ यूज करेंगे। बात समझ आ रही है? तो what is Stokes law? Stokes law ने एक रिलेशन दिया, क्या दिया बोला उन्होंने, उन्होंने बोला जो विस्कस फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा किससे, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी से। R, R is nothing but a spherical body है, तो ऑब्वियसली स्फेरिकल बॉडी है तो उसका रेडियस होगा, radius of that body and V, and what is V, V is nothing but a velocity, V is nothing but a velocity. बात समझ में आ रहा है? ये स्टोक्स ने कहानी दी। इसके पहले वाली जो कहानी हम लोग ने देखी ना, ये ये किसने दिया है, ये न्यूटन ने दिया है, ये जनरल है। बट अगर स्फेरिकल बॉडी आएगा ना तो स्फेरिकल बॉडी के लिए हम लोग यूज करेंगे, क्या यूज करेंगे, स्फेरिकल बॉडी के लिए हम लोग ये यूज करने वाले हैं। क्लियर, बात समझ में आ रहा है एवरीवन, पक्का? What is Stokes law? Stokes law state that कि जो विस्कस फोर्स है, viscous force, viscous force.
ओके, वो किससे किससे बराबर रहेगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा वो ईटा से, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा वो वेलोसिटी से, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा वो आर से, ईटा आर वी। और वो प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाने के लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने बीच में एक कांस्टेंट डाल दिया, दैट इज 6 पाई। अगेन ये एक ऑब्जर्व्ड फॉर्मूला है, इसका डेरिवेशन नहीं है, बस ये बहुत काम का फॉर्मूला है, तो इसको फटाफट नोट डाउन कर लो। स्टोक्स लॉ किसके लिए लगेगा? ये लगेगा only for the spherical body, जहां पे रेडियस गिवन हो, जहां पे स्पीयर की बात हो रही हो, ओके, जहां पे गोला आकार का कोई बॉडी हो और जब वो किसी लिक्विड में फॉल हो रहा हो, वहां पे ये काम आने वाला है। क्लियर? बात समझ में आ रही है एवरीवन? पक्का समझ में आया? आज हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया? बहुत बढ़िया। ओके, सो क्या करो, ये ये वीडियो पूरा कंप्लीट देख लो। ओके, अगर कुछ कंफ्यूजन है तो ऑब्वियसली वापस रिवाइंड कर लो। उसके बाद भी अगर चीजें नहीं समझ में आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो। ऑब्वियसली हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे, सीधी बात है, यस और नो। ओके, चलो बहुत बढ़िया। सो, आज का जो टॉपिक है हम लोग फिलहाल यही एंड करते हैं। ओके, हम लोग ज्यादा बड़ा नहीं करेंगे इस चीज को। नेक्स्ट लेक्चर से वी विल स्टार्ट विद अ बहुत important topic, that is terminal velocity, Bernoulli's principle, one of the important question of this chapter. मतलब मान लो गारंटीड है, गारंटी है कि एग्जाम में आएगा, that is Bernoulli's principle, okay, Torricelli principle. तो ये सब चीजें नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले हैं। ओके, सो अगर वीडियो यहां तक देख लिया है आप लोग ने और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ओके, share कीजिए, सब्सक्राइब तो करना ही है आपको, हाँ या ना? चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.